हाय एवरीवन, तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ रक्षाबंधन की एक खास मिठाई। तो आप लोग वीडियो पूरा ज़रूर देख लीजिएगा क्योंकि स्वाद ऐसा है कि देख के बनाने का मन करेगा। तो हम लोग मार्केट से इतनी महंगी महंगी मिठाइयाँ लेके आते हैं, फिर भी ये मिठाई उनको टक्कर देती है। और इसको बनाने के लिए सिर्फ बिल्कुल कम मेहनत और सात से आठ मिनट, साथ ही एक गिलास दूध और पच्चीस ग्राम शक्कर से आप ये rasmalai मिठाई बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने एक पैन लिया है, पैन को पहले हल्का गर्म कर लीजिए। यही मैंने ये एक छोटा कप गरी का बुरादा लिया हुआ है, नारियल का बुरादा। आप चाहो तो नारियल को कद्दूकस करके भी ऐड कर सकते हो, जो भी आपके घर पे रखा हो। बस इसको हल्का सा भूनना है जिससे कि इसका कच्चापन हट जाए। और यहीं कुछ बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड करना है, ये ऑप्शनल में आप चाहो तो ऐड कर सकते हो या इससे ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। यही मैंने ये मिठाई मेट अमूल का जो आता है ना, तो अमूल का मिठाई मेट लेना है। इसको हल्का सा पकाते हैं ना तो ये मावा फॉर्म में आ जाता है। अगर आपके पास मावा है तो और अच्छा है, आप उसको ऐड कर दीजिए, बहुत कम मेहनत लगती है। या मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। बस इसको हल्का सा मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद ना यहाँ थोड़ा सा केसर वाला दूध या मतलब थोड़ा सा फूड कलर भी ऐड कर देंगे केसर वाला। तो अट्रैक्टिव बनाने के लिए मैंने ये कलर ऐड किया है, ये ऑप्शनल में आप चाहो तो ऐड करो या स्किप भी कर सकते हैं। बस इसको हल्का सा मतलब आधा मिनट ही इसको पकाना है और ये बिल्कुल इस तरह से मावा फॉर्म में आ जाता है। बस इसको गैस को ऑफ करना है और ठंडा होने के लिए थोड़ा सा रख देंगे। यही मैंने एक कढ़ाई लिया हुआ है और कढ़ाई में ना एक गिलास दूध ऐड करेंगे। बस एक गिलास, एक गिलास पर्याप्त है जितनी हम मिठाई बना रहे हैं। बस इसमें हल्का सा उबाल आने देंगे। तो जैसे इसमें उबाल आती है तो इसके बाद हम केसर वाला दूध ऐड कर देंगे। तो जैसे rasmalai का कलर दिखता है बस वैसे ही लाने के लिए। और यहीं कुछ बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड करने हैं और साथ ही ना ये एक छोटा कप शक्कर, मतलब आपको जितना पसंद हो मीठा उसी हिसाब से इसमें शक्कर ऐड करना है। बस इसको एक साइड पकने के लिए रख देते हैं जब तक कि हम आगे की प्रोसेस कर लेते हैं। तो यही मैंने ये कुछ मीडियम साइज़ की ब्रेड ली हुई है, आपको जितनी भी मिठाई बनाना है उसी हिसाब से। और इसके जो ब्राउन साइड है ना उसको इस तरह से कट कर लेना है। ये देखिए, तो यहाँ मैंने लगभग छः से सात ब्रेड ली हुई है। और यही जो हमने मावा बना के रखा था ना उसको इस तरह से ठंडा होने के बाद ये छोटे छोटे से लड्डू बना के रख लेते हैं। तो एक साथ दो मिठाइयाँ बन जाती हैं, ये भी खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो आप चाहो तो इस तरह से लड्डू भी बना के रख सकते हो। ये प्रोसेस भी मैंने आपको बता दिया है। और यहीं अब थोड़ा सा ये दूध लेना है और ब्रेड को इस तरह से इसमें डिप करना है। डिप करने के बाद ना हाथ से प्रेस करके और इसका जो पूरा दूध है ना इसको इस तरह से निचोड़ देते हैं। और अब बीच में इस तरह से लड्डू को रख के और इसको कवर कर देना है। ये देखिए बहुत इजी होता है इसको बनाना और बनाने में बहुत कम टाइम लगता है। स्वाद ऐसा ना कि अगर आप एक बार इसको बना के और किसी को चखा देंगे ना तो बार बार इसकी फरमाइश ज़रूर करेगा। तो इस तरह से ये बना के रेडी कर लेना और ये बिल्कुल छेना rasmalai जैसे दिखेगा।
तो इस तरह से ये छेने जैसे बॉल्स बना लेना है। और अब हमने जो दूध पकने के लिए रखा था उसको चेक कर लेते हैं। यहाँ हमने जितना दूध लिया था ना उससे आधा हो गया, मतलब आधी गिलास दूध हो गया है। और ये rasmalai जैसा दूध बन के रेडी हुआ है। इसको हल्का सा ठंडा कर लेंगे इतना कि ये गुनगुना रहे। और अब इस तरह से छेने के ऊपर थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से डालते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से चम्मच से इसमें डालना है और सिर्फ आधा मिनट के लिए इसमें डिप करके रखेंगे और आधा मिनट बाद ना ये सर्व करने के लिए रेडी हो जाएगा। ये देखिए मैं आपको कटोरी में भी डाल के दिखाती हूँ और ये मतलब सर्व करने में कितना अच्छा दिखता है। तो अब इसको गार्निश कर देते हैं। तो यहाँ मैंने गार्निश करने के लिए ना ये सिल्वर पेपर लिया हुआ है। इस तरह से इसको गार्निश कर देंगे तो और अच्छा दिखेगा। ये देखिए, और ऊपर से ना इस तरह से बारीक कटे हुए पिस्ता ऐड कर देंगे। ये देखिए, और चाहो तो आप थोड़ा सा केसर वगैरह से भी इसको डेकोरेट कर सकते हो। तो ये देखिए गार्निश करने के बाद कितनी ज़्यादा टेस्टी यम्मी दिख रही है। तो मैं इसको कट करके आपको दिखाती हूँ और ये इतनी ज़्यादा सॉफ्ट है ना कि मुंह में डालते ही घुल जाएगी और इसकी अंदर की जो फीलिंग है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो इस तरह की मिठाई आप लोग घर में बहुत ईजी बना सकते हैं। घर पे अचानक मेहमान आ जाते हैं या कोई भी फंक्शन है, त्यौहार है, तो आप मतलब इतने सारे लोग रहते हैं तो आप इस मिठाई को बिल्कुल कम टाइम में और बिल्कुल सस्ती मिठाई, मतलब बिल्कुल कम पैसों में इतनी टेस्टी मिठाई घर पे बना सकते हो। तो आप लोग एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। अगर इसका टेस्ट एक बार मुंह लग गया ना तो आप हर त्यौहार हर फंक्शन में इसको ज़रूर बनाएंगे। तो ज़रूर ट्राई करिएगा और हम मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तो अगर पहली बार चैनल में आए हैं तो सब्सक्राइब करें और भी लोगों के साथ शेयर करिएगा और लाइक करें। Thank you for watching friends video.